सर्श्री द्वारा नया संदेश New Wisdom Series for True Progress in Life आप सब को शुविच्छा, have a thoughts पर्थिवी पर मनिष्य देह जो भी है वह खुजी है और सभी को एक ही रोग है रोग क्या है? खुद से बिच्छडने का खुदा को भूलने का खुद से बिच्छडने का रोग है और खुदा को याद करके खुद से मिलने का स्वास्थ प्राप्त करने के लिए सभी तडप रहे हैं सभी की इच्छा, शुविच्छा क्या है, फिर से एकत्रित होने का, अंदेखे जो हैं, वे अंधे हैं, जैसे दृत्राष्ट्र, जरूरी नहीं बाहर से अंदा होना अंदा होता है, जैसे कि गांदारी है, अंधी नहीं है, तो भी अंदेखे खोजियों में आती है, क्योंकि खोज नहीं हो रही है, पट्टी चड़ी हुई है, मानेताओं की पट्टी बंदी हुई है, इसलिए खोज नहीं होती है, और दृत्राष्ट्र अंदा है, वो पट्टी तो नहीं बांद रहा है, मगर सुन भी नहीं रहा है, कान पर पट्टी बंदी हुई है, एकने आखों पर पट्टी बंदी हुई है, और एकने कानों पर पट्टी बंदी हुई है, शिरी कृष्ण ने जो आखरी सला दी दृत्रास्ट्र को वह सला भी उसने नहीं सुनी क्योंकि कानों पर पट्टी बंदी हुई थी स्टार्ट ही शिर्वन से होती है शिर्वन ही नहीं हुआ तो अगली स्टेप्स आती नहीं है जो इकत्र होती है जैसे भाव, विचार, वानी, क्रिया ये एकत्र करने है तो शक्तिशाली चरित्र बनता है शक्तिशाली जिसके लिए कहा जा सकता है कि ये इंसान जो है इसको नीव है इसकी एक सोच है इसका एक दृष्टिकोन है इस पर भरोसा किया जा सकता है वो जो बोल रहा है वैसा ही वो सोच रहा है वैसा ही वो करता है वैसा ही इसकी वानी से निकलता है क्योंकि इसकी सभी बातें एकत्रत हैं जाने अंजाने या जानकर कुछ लोग इस पत पर चलते हैं जहां उनकी लाइफ इंटीग्रेटेड होती है, जुड़ी हुई होती है, इसलिए लोग उन पर बरुसा करते हैं, सब शक्तियां आपकी एकत्रित होनी चाहिए, तब आपके जीवन में जो इसकी बात चल रही है, मूल रोग समाप्त होता है, और आपको कुल मूल लक्षय मिल जिस पर शिरी कृष्ण ने बताया, अन्देखे खोजी को, क्या बताया, कि तुम धरम द्वज के रक्षक हो, हे धरम द्वज रक्षक, प्राण समाप्त होने से पहले, अपने कुल को इकत्र करो, अपने कुल को इकत्रित करो, और जो पांडव हैं, तुमारी छत्रचाया में बड़े हुए हैं, वे भी तुमारे सिनेह के पात्र हैं, और उन्हें इंद्रपरस्थ लोटा दो, और इकत्रक कर दो, वरना पूरे कुल का नाश हो जाएगा, कुल का नाश, मूल का नाश, लक्षे का नाश, कुल मूल लक्षे का नस्ट होना है ये, नाश है ये, कुल मूल लक्षे, तो कुल जो है, एक वन्शज के लिए कहा गया, जो भी आपके वन्श में आते हैं, कुल को एकत्रित करो बाहर से तो, जब आप सभी को एकठा करते हो, तो एक पावर बनता है, जब बिखरे हुए हैं तो वे ही एक दूसरे को नाश करते हैं आपकी ही शक्तियां आपकी ही विर्तियां आपका नाश करती है क्योंकि आपने उन विर्तियों को दिशा ही नहीं दी है क्या करना चाहिए और इस उधारन से आखरी सलह श्री कृष्ण ने जो दी उसमें आपको क्या समझ में आ रहा है, आपका कुल मूल लक्ष क्या है, बाहरी जगत में तो लोगों को लगता है, धन एकतरत किया, तो बड़ा काम हो गया, और अगर आप से सवाल पूछा जा, धन एकतरत किया गया और दुआएं एकतरत की गई, दोनों में से क्या आने वाली है, एक बाहरी जगत का, जब आप उधरन लेते हैं, तो वहां पर भी लोगों को क्लियर नहीं होता है कि एकतरत क्या करना है, क्या एकटा करना है, और वो जो आया वो एकतरत करते रहते हैं, और दिवाली में भी मुश्किल से निकलते हैं, ये भी काम में आएगा ये भी काम में आएगा, क्या-क्या एकतरत करके रखा होता है, तो नया साल आता है, लोगों को मनन करने का मौका मिलता है, क्या एकतरत करना है और क्या है जिसकी आवशक्ता नहीं है, तो बाहरी जगत के उधरन से तो क्लियर होता है, ये बात चल रही है, अंदर के जगत के क्योंकि कुल्मूल लक्षित जो पर्थिवी पर आपका है वो आपको मिले इसके लिए आपकी शक्तियां इकत्रत हो बृत्राष्ट्र सदा दुखी है मगर उसके मालम नहीं है कि उसके दुख का कारण क्या है इंसान ने मन नहीं किया क्योंकि शिर्वन बंद है मन नहीं किया तो अगला कदम आता नहीं है इकत्रता होती नहीं है क्या था दृत्राष्ट्र के अंदर क्यों वो सुन नहीं पा रहा था क्यों गांदारी उसे बता नहीं पा रही थी वो तडपता रहा जिन्दगी बर और महावारत का कारण भी बन गया क्योंकि उसने दृयो दन को क्लास का मौनिटर तो बना दिया मगर अधिकार अपने पास नहीं रखे तो श्री कृष्ण की शब्द क्या थे धरम द्वज के रक्षक धरम द्वज धरम का द्वज धरमात्मा कौन है सेल्फ के लिए इंज शब्द आते है उसे जगाए रखने के लिए धरम को जगाए रखने के लिए आपको प्राण निकलने से पहले मनिश्य देह समावत होने से पहले अपने कुल को इकत्रित कर दो इंद्रपरस्त अस्त व्यस्त हो जाएगा उसके पहले आप इसे पांडवां को सौप दो देखो इंद्रियों को द्रियोदन कंट्रॉल नहीं कर सकता इंद्रपरस्त उसके हाथ में दे दिया तहस नहस कर देगा तो किन लोगों को दिया जाये जो उसको समबाल सकते हैं यानि हमारी इंद्रियां ये आँख है नाख है कान है जुबान है सारी इंद्रियां तुचा पांचों इंद्रियां इन सब को दिशा मिलना आवशक है यानि इनको इकत्रित करना आवशक है आप के कान सुन रहे हैं तो आँख क्या कर रही है आँख अगर किसी अलग दिशा में जा रही है, तो फिर यह इकत्रित शक्ती नहीं है, कल्पना में जा रही है, मांसिक कल्पना में जा रही है, तो वो आधा सुनकर आधा भूल रही है, तो आप चाहेंगे कि आपकी कल्पना भी, मेमरी भी और पांचों इंद्रियां भी, ये सब एकत्रित हो जाएं, और आपके अंदर रज, तम, सत, तीनों गुण हैं जो शरीर के, ये तीनों एकत्रित हो जाएं, और आपकी विर्तियां आपको खीच रही है, आपके ही कुल के आपके कुल के लोग, तो प्राण समावत होने से पहले, धरम द्वयज के रक्षकों, आपको क्या करना है, इनको एकत्रित करना है, ये आपकी सल्तनत है, मौनीटर को अधिकार मत दो, इंद्रियों को एक दिशा में लगाओ, रज्टम सत्को एक दिशा में लगाओ, सरश्री द्वारा दिया गया यह संदेश तेज ग्यान का केवल परिचय मात्र है, तेज ग्यान नहीं, तेज ग्यान सरश्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते हैं, इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं यह शिविर आप ओनलाइन भी कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें साथ ही अपने अभी प्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं हैपी थौट्स तेजग्यान और सरश्री तेजग्यान चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटिस्ट अपडेच सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं धन्यवाद